आज हम त्रिकोंड मिती स्वर्व समीकरण का अध्यान करेंगे पैस्न है निन्म समीकरण से थीटा विलोपित केजिए किजिए दिया गया है एक्स कॉस्ट थीटा प्लस एक्स साइन थीटा इस एक्वल टू ए एवं दूसरा समीकरण दिया हुआ है एक्स कॉस्ट थीटा माइनस एक्स साइन थीटा इस एक्वल टू बी इन दोनों समीकरणों से हमें थीटा को विलुक्त करना है तो थीटा को विलुक्त करने के लिए क्या करना पड़ेगा कि हमको विलोपन विदी से समीकरण को हल करेंगे जिसमें sin theta और cos theta के मान को निकाल देंगे इसको solo करने के लिए पहले देखते हैं क्या दिया गया है दिया गया है कि x cos theta plus x sin theta is equal to a समीकरण नमबर 1 x cos theta minus x sin theta is equal to b यह दूसरा समीकरण हुआ है समीकरण एक में से समीकरण 2 को जोड़ने पर दूसरा समीकरणों को हम जोड़ रहे हैं x cos theta plus x sin theta is equal to a एवां x cos theta minus x sin theta is equal to b दूसरा समीकरण को जोड़ दिये x sin theta minus का और plus का कैंसिल हो गया यह दूसरा जोड़ के 2x cos theta is equal to a plus b यहां से cos theta के value निकाल लेंगे cos theta के value निकाल लें तो cos theta बराबर a plus b upon 2x समीकरण नमबर 3 नाम दे देते हैं इसको इसी प्रकार से theta को बिलुपित करने के लिए इन दोनों समीकरणों को हम घटा देते हैं इसी प्रकार समीकरण एक में से समीकरण दो को घटाने पर समीकरण एक x cos theta plus x sin theta is equal to a दोसरा समीकरण x cos theta minus x sin theta is equal to b जब घटाने की प्रक्रिया अपनाते हैं तो चिंद चेंज हो जाता है यहाँ पर यह दोनों कैंसिल हो जाएंगे आपको मिलेगा 2x sin theta is equal to a minus b उना sin theta equal to a minus b अपन 2x इसको समीकरण नमबर 4 कह देते हैं अब हमने cos theta की भीमान निकाल लिया समीकरण 3 की रूप में sin theta के भीमान समीकरण 3 की रूप में निकाल लिया इसके पश्चाद हम इन दोनों मानों को अधार भुत सर्व समीका एक में रख कर theta को विलुप्त कर सकते हैं हम जानते हैं कि आगे का हम जानते हैं कि साइन स्क्वाइर थीटा प्लेस कॉस स्क्वाइर थीटा इस एक्वल टूपन इस सर्व समीका में हैं हम समीकरण 3 एवं समीकरण 4 से साइन थीटा एवं कॉस थीटा के मान को रख देंगे साइन थीटा a माइनस b अपान 2x स्क्वाइर है तो स्क्वाइर लगा देंगे कॉस थीटा a प्लेस b अपान 2x स्क्वाइर है तो स्क्वाइर लगा देंगे पुनह देखिए A-B के स्क्वेर को हम तोड़ेंगे स्वालो करेंगे A-Square plus B-Square minus 2AB upon 4X-Square plus A-Square plus B-Square plus 2AB upon 4X-Square is equal to 1 फिर आगे देखिए दोनों का LC हम लेलें दोनों समान रासी है 4X-Square A-Square plus B-Square minus 2AB plus A-Square plus B-Square plus 2AB is equal to 1 यहाँ पर देखते हैं quantity minus 2AB plus 2AB दोनों कैंसिल हो जाता है तब पस्चार्थ कालेक्शन कर लेते हैं A-Square plus A-Square to A-Square B-Square plus B-Square to B-Square upon 4X-Square is equal to 1 पुना क्रास मल्टिपिकेशन कर देते हैं 4X-Square का 1 के साथ और 2 को कॉमन ले लेते हैं A-Square plus B-Square is equal to 4X-Square यहाँ से 2 को पुना पक्षांतर कर देते हैं A-Square plus B-Square is equal to 4 by 2X-Square A-Square plus B-Square is equal to 2X-Square तो इस रासी में हम पाते हैं कहीं पर भी थीटा नहीं है इस प्रकार से बिलोपन विधी से हम समी करण से थीटा को बिलुप्त कर लेते हैं यही हमारा अंसर है अगले प्रश्ण में देखते हैं यही हमारा प्रümü खीटा प्रश्चन है बताईए की समी करन बताईए की समी करन तैन थीटा प्लस साइन थीटा अपन तैन थीटा माइनस साइन थीटा सेट थीटा प्लस वन अपन सेट थीटा माइनस वन सर्व समी का है या नहीं सर्व समी का बहुत ही महत्ति पूर प्रश्चन है हमको बताना है कि ये समी करन वास्ताव में सर्व समी का है या नहीं इसके हल के लिए हम प्रारम करेंगे जो दिया गया है तैन थीटा प्लस साइन थीटा अपन तैन थीटा माइनस साइन थीटा समी करन के रूप में इस एक्वल टू सेट थीटा प्लस वन अपन सेट थीटा माइनस वन अब देखते हैं कि ये समी करन जो है थीटा के किन-किन मानों के लिए परिभाशित है ये बड़ा महत्तिपूर है तो हम जानते हैं चुकि 1090 का मान 1090 बराबर इन्फाइनेट होता है अनन्त होता है इसी प्रकार सेक 0 का मान भी सेक 0 डिगरी का मान भी इन्फाइनेट होता है एवं सेक 90 डिगरी का मान भी इन्फाइनेट होता है कहने कताद पर ये है कि सेक फलन 0 और 90 के कोण पर आपरिभासित है उसी प्रकायर से जो 10 फलन कोण 90 के लिए आपरिभासित है चलिए प्रारम्ब करते है 10 थीटा तो यहाँ पर हम जो थीटा लेंगे यहाँ पर जो हम थीटा लेंगे चर थीटा जो होगा चर थीटा होगा वो 0 इस लेस देन थीटा इस लेस देन 90 थीटा और 90 के बीच का होगा क्यों क्योंकि सेक फलन और टैन फलन 0 और 90 के लिए परिभासित नहीं है टैन फलन 0 के लिए परिभासित है लेकिन सेक फलन 0 और 90 के लिए परिभासित नहीं है चर जिरो इस लेज़ दिन थीटा इस लेज़ दिन 90 के मान को ग्रहण कर सकता है मान को ग्रहण कर सकता है कर सकता है यह हमने तैयारी कर लिया तक पस्चाथ जो समी करण है इस समी करण के हम बाया पक्ष को लेते हैं बाया पक्ष बराबरा समी करण का बाया पक्ष है टैन थीटा प्लस साइन थीटा अपान टैन थीटा माइनस साइन थीटा जहाँ पर हम क्या करेंगे इसको हल करने के लिए 10 theta के मान होता है यहाँ पर लिखते हैं 10 theta is equal to sin theta बटे cos theta मान को रख देते हैं 10 theta के जगा पर sin theta बटे cos theta plus sin theta अपन पुना यहाँ पर sin theta के इस्थान पर 10 theta के इस्थान पर sin theta बटे cos theta माइनस sin theta फिर आगे इसको हल करते हैं इन दोनों का बटे एक लिख लिए इसको solve करते हैं आपको मिलेगा cos theta या फिर एक काम करते हैं यहाँ से सब में sin theta जो है उपर की पद में sin theta common है sin theta को completely इसमें से common ले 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 तो इसका हल बड़ा असान हो जाएगा यहाँ sin theta plus sin theta cos theta इसी प्रकार से नीचे में लेके चलेंगे नीचे में भी cos theta और हो जाएगा जब इसका multiplication हो जाएगा तो sin theta minus sin theta cos theta आगे देखिए इस पद में sin theta common है इस पद में भी sin theta common है दोनों से हम ले ले लेते हैं यहाँ से यह cos theta और यह cos theta cancel हो गया उपर के पद से sin theta common ले लिए 1 plus cos theta नीचे के पद से भी हमने sin theta common ले लिए 1 minus cos theta इस प्रकार से sin theta sin theta cancel हो जाता है उसके पद शाथ यह cos theta है cos theta को हम एक बटे sec theta लेख सकते हैं 1 upon 1 by sec theta upon इसी प्रकार से हम ले सकते हैं 1 minus 1 upon sec theta अब इसको हल करते हैं तो यह हो जाएंगे sec theta plus 1 upon sec theta minus 1 नीचे का sec theta sec theta cancel हो जाएगा तो क्या हमारा right hand side यही है तो हम पाते हैं समीकरण के बायंपक्ष से प्रारम करके हम इस समीकरण के दायंपक्ष में पहुँच जाते हैं और यही हमारा दायंपक्ष है लेकिन चर किन किन मानों को गरहन करेगा चर 0 और 90 के बीच के मानों को गरहन करेगा उन्हीं सब मान के लिए यह सर्वसमी का होगा तिस प्रकार से दिया गया समी करण ठीटा के सभी मानों के लिए संतुष्ट हो रहा है जिनके लिए बहा परिभासित है इसलिए दिया गया समी करण एक सर्वसमी का होगा दिया गया सर्वसमी का एक समी करण होगा यह बहुत ही महत्पूल प्रश्ण है इस प्रकार से हम सर्वसमी का से समी करण स्वाल करने का तरीका आपको बताया फिर आके दिखते हैं कि हम समी करण को कैसे हल करते हैं थीटा के मान के लिए हम समी करण को हल करेंगे किसी भी समी करण के हलका तात्पर उसमें जो प्रियुक्त शर राशी होता है उसके मान को ग्याद करने से होता है अगले उधारणों में हम समी करण में प्रियुक्त थिटा के मान को ग्याद करके बताएंगे समी करन को हल कीजिए समी करन है हमारा कोस थीटा अपान one minus sign थीटा प्लस कॉस थीटा अपान one plus sign थीटा इस समीकरण को हमको हल करना है तो समीकरण को हल करने का ताथ पर यह थीटा का मान को ग्याद करने से है हल दिया गया है दिया गया समीकरण यहीं से हम प्रारम करेंगे दिया गया समीकरण क्या है cos theta upon 1 minus sin theta plus cos theta upon 1 plus sin theta is equal to 4 यह समी करना है इस समी करना को हल करना है हम दोनों step से cos theta को पहले common ले लेते हैं 1 upon 1 minus sin theta plus 1 upon 1 plus sin theta is equal to 4 cos theta इसको हल करते हैं 1 minus sin theta 1 plus sin theta इसका गुड़ा इसके साथ हो जाएगा 1 plus sin theta इसका गुड़ा इसके साथ हो जाएगा 1 minus sin theta is equal to 4 दोनों cancel हो जाएगे हमको मिलते हैं cos theta यहाँ पर मिलेंगे 2 1 into 1 मिल जाएगे 2 और सुत्र के इस्तमाल करेंगे तो यह हो जाएगा 1 minus sin theta is equal to 4 इसी प्रकार से cos theta into 2 upon सरस्वमी का नमबर 1 से 1 minus sin square theta होता है cos square theta is equal to 4 cos से 1 cos theta cancel हो जाता है तो 2 बटे cos square cos theta is equal to 4 then cos theta बरावर cos theta बरावर 2 by 4 is equal to 1 by 2 तो cos theta बरावर 1 by 2 और यह cos 60 का मान होता है cos 60 इसलिए theta is equal to 60 degree तो हम देखते हैं समीकरण को हल करने का तात्परी यहाँ जो इस्तेमाल हुआ theta उसका मान ग्याद करना है समीकरण को हम प्रारम करके हल करते हुए आगे बढ़ते हैं तो हमको theta का मान 60 degree यह 60 answer मिलता है यही हमारा answer है इस प्रकार से हम त्रिकोडमिती समीकरणों को सरसमीकाओं को उप्योग करके हम इसको हल कर लेते हैं इस प्रकार से त्रिकोडमिती समीकरणों को हल किया जाता है कर रहे हैं एक और महात्यपून प्रश्ण पर हम विचार करते हैं समी करण को हल कीजिए हल कीजिए एक त्रिकुरण भीती समी करण है इस समी करण में हल करके थीटा कमान को ग्याद करना है इसके हल के लिए हम प्राराम करते हैं दिया गया शमी करण कॉस थिटा अपान कोस थिटा प्लस वन प्लस कॉस थिटा अपान कोस थिटा माइनस वन इसक्वल टू एक समी करना है यहाँ पर भी हम दोनों पदों से कॉस थिटा को कॉमन ले लेंगे कॉस थिटा दोनों पदों से कॉमन लेते हैं यह मिलेगा वन अपान कोस थिटा प्लस वन प्लस वन अपान कोस थिटा माइनस वन ब्रेकेट ओफ इस एकॉल टू टू इस एम्प्लाई कॉस थिटा इस एकॉल टू ब्रेकेट को स्वाल करते हैं दोनों का LC हम लेते हैं तो प्राप्त होता है कॉस थिटा प्लस वन इन्टू कॉस थिटा माइनस वन इनका गुड़ा इनके साथ हो जाएगा तो कॉस थिटा माइनस वन इनका गुड़ा इनके साथ हो जाएगा तो कॉस थिटा प्लस वन कैंसिल हो जाता है प्लस माइनस कॉस थिटा इस एकॉल टू टू कॉस थिटा यहाँ देखते हैं cosec theta plus cosec theta to cosec theta upon cosec theta plus 1 into cosec theta minus 1 यह आपको भी लेगा cosec squared theta minus 1 is equal to 2 सरसमिका का इस्तेमाल करना है हम जानते हैं 1 प्लस 10 स्कड Theta होता है कोस थीटा इंटू 2 कोस थीटा यह हो जाएगा cot square theta is equal to 2 यहाँ पर side में लिख दीजिए 1 plus cot square theta equal to cosec square theta यह सरस्वमी का कवपयोग हमने यहाँ पर कर लिया इसको और आगे हल करने के लिए देखें, यहाँ द्यान दीजिए 2 बाहर ले लिजिए यह आपका cos theta cos theta को 1 upon sin theta लिख लिजिए 1 upon sin theta और यह cot square theta है इसको आप नीचे से cos square theta और upon sin square theta 1 upon कर गया अब देखिए यह cos से, यह cos वाला cancel हो गया यह sin से, यह sin cancel हो गया और यह sin उपर चला जाएगा तो मिला आपको 2 यह sin एक sin बचा है यहां का तो यह sin theta यहां से एक cos बचा है यह आपका cos theta equal to 2 equal to 2 sin theta upon cos theta क्या होता है 10 theta 10 theta equal to 2 then 10 theta is equal to 1 10 45 का मान 1 होता है 10 45 degree का मान 1 होता है इसलिए theta equal to 45 degree यही आपका answer है हमने इस समीकरण को लिखा हल करते हुए आगे बढ़ा और theta के मान को हमने प्राप्त कर लिया इस प्रकार से theta बराबर 45 degree प्राप्त होता है एक समीकरण मातबूल समीकरण पर और विशार करते हुए प्रॉक depends कि अड़ मातबूल प्रॉके का रज़ प्राप्त समी करण है कॉस स्कर थीटा माइनस 3 साइन थीटा 3 कॉस थीटा प्लस 2 अपान साइन स्कर थीटा इक्वल टू 1 ये के त्रिकोण में ती समी करण है इसको हल करके थीटा कमांद ज्याद करना है इसको हल करने के लिए हम त्रिकोण में ती समी करण को लिखते हैं दिया गया समी करण समी करण को लिख देते हैं कॉस स्कर थीटा माइनस 3 कॉस थीटा प्लस 2 अपान साइन स्कॉयर थीटा is equal to 1 इसको हल करने के लिए sin square theta को हम cross multiplication कर देते हैं तो यह मिल जाएगा आपको cos square theta minus 3 cos theta plus 2 is equal to sin square theta पुना sin square theta को हम 1 minus cos square theta लिख सकते हैं cos square theta minus 3 cos theta plus 2 is equal to 1 minus cos square theta फिर देखिए पूरे cos theta को collect कर लेते हैं यहां minus का cos square theta है इधर आके plus का हो जाएगा दोनों आपस में जुड़ जाएगे तो यह हो जाएगा 2 cos square theta minus 3 cos theta यहां पर plus का 2 है इधर plus का 2 है यहां के minus का हो जाएगा तो plus का 1 बचेगा इस प्रकार से यह समीकरण प्रप्त हुआ अब यह कैसा समीकरण है यह समीकरण वर्ग समीकरण है cos theta पर एक वर्ग समीकरण है तो इस वर्ग समीकरण को हल करते हैं तो लिखेंगे 2 cos square theta इसको दो पार्ट में divide करेंगे तोड़ेंगे विभक्त करेंगे एक minus 2 cos theta और minus cos theta minus 2 cos theta minus cos theta दोनों को add करेंगे तो minus 3 cos theta हो जाएगा plus 1 is equal to 0 मुला देखिए यहाँ से minus 2 cos theta को हम common ले लेते हैं 2 cos theta को हम common लेते हैं तो मिलेंगे cos theta minus 1 यहाँ से minus 1 common लेते हैं cos theta minus 1 is equal to 0 दोनों में से cos theta minus 1 cos theta minus 1 को भार निश्ट है common है तो बाहर निकाल लेते हैं cos theta minus 1 into 2 cos theta minus 1 is equal to 0 अब देखिए दोनों का गुड़न फल 0 के बराबर है तो पहला step 0 होगा या दूसरा step 0 होगा तो यदि cos theta minus 1 is equal to 0 है या 2 cos theta minus 1 0 है देखिए पहले step में cos theta minus 1 is equal to 0 तो cos theta बराबर 1 तो यहां से theta बराबर cos theta is equal to किसका मान 1 होता है cos 0 का मान होता है तो इस समीकरन से theta equal to आपको 0 मिलेगा एक मिला theta equal to 0 या दूसरे part किसका हल करते है तो cos theta बराबर 1 by 2 या cos theta बराबर cos 60 का मान 0 होता है तो यहां से हमको या theta equal to 60 बराबर तो इस समीकरन में हमको theta के दो मान मिल रहे हैं एक मान theta equal to 0 और दूसरा मान या theta equal to 60 मिलेंगे दोनों में से कोई एक मान इस समीकरन को संतुष्ट करेंगे इस प्रकार से हम इस अध्याय में त्रिकोण मिती सरसमी का एवं त्रिकोण मिती समीकरनों को हल करना सिखाए है इसके पस्चात हम देखेंगे आगे के विशायवस्तो पर पूरत पूर्ण के त्रिकोण मिती अनुपात क्या होगा पूरत कोलो के त्रिकोण मिती अनुपात पूरत कोलो के त्रिकोण मिती अनुपात तो सबसे पहले हमको समझना है कि पूरक कोण क्या होते है छोटी कक्षाओं में आप लोगों ने पढ़ा होगा ऐसे दो कोण जिसका योग नब्वेंस के बराबर हो वे कोण पूरक कोण कहलाते है अर्थात यदि कोण A और एक कोण B है और दोनों का योग कोण A प्लस कोण B बराबर 90 है तब ये दोनों कोण पूरक कोण कहलाते हैं आपस में अर्थात कोण A बराबर क्या हो जाएगा कोण A बराबर 90 माइनस कोण B और कोण B बराबर 90 माइनस कोण A अर्थात A को B का पूरक कोण और B को A का पूरक कोण के नाम से जानते हैं तो इस प्रकार से त्रिकूण मिती अनुपात में भी पूरा कूणों का बड़ा योगदान है तो यहाँ पर देखते हैं त्रिकूण मिती अनुपात में पूरा कूण का मान हम कैसे ग्याद करेंगे तो इसको ग्याद करने के लिए हम एक समकोण त्रिभूज का निर्माड करते हैं मान लेते हैं ये ABC एक समकोण त्रिभूज है जिसका B कोण समकोण है और नियून कोण C बराबर थीटा है एक समकोण त्रिभूज हमने बनाया तो हम जानते हैं त्रिभूज के तीनों कोणों का योग एक्सवसियंस होता है यहाँ पर कोण B 90 अंस है तो निश्चित रूप से कोण A और कोण C का मान योग कैसे होगा 90 अंस होगा चुकि कोण B 90 अंस है तो कोण A और कोण C का योग कितना होगा 90 अंस होगा यह आपने गड़ थीटा रखा है, तो इसका एक पूरा कोण मिलेगा, क्योंकि अभी हमने कहा, पूरा कोण, ऐसे दो कोण, जिसका योग 90 अंस होते हैं, समकोण होते हैं, पूरा कोण कह रहाते हैं, तो हम यहाँ पर पाते हैं, किसी भी समकोण के, दोनो नियून कोणों का यो न्यून कौन को अलग-लग चित्रों में दर्शा रहे हैं, परिमाप उसका एक ही है, यहाँ पर ये वाला कौन नब्बे माइनस थीटा होगा, ये कौन थीटा है, दोनों चित्र एक ही हैं, कि वाल अलग-लग चित्रों में आपको समझाने के लिए हम इसको दर्शा रहे हैं। इसी प्रकार से इस त्रिभूज पर भी देखिए समकोड के सम्मुक भुजा कंड कहलाता है यहां पर निवन कोड ए है तो इसके सम्मुक भुजा यह लंब कहलाएगी यह बहुत ही महत्पूर्ण चीज है आपको द्यान देना चाहिए और दूसरा यह सेज भुजा आधार कहल लाएगी कुल मिलाके दोनों चित्रू से एक बात स्पष्ट हुआ कंड दोनों त्रिभूजे में वही है निवन कोड के अधार पर अधार और लंब परिवर्तन होते रहते हैं अब आते हैं कि त्रिकूर्ण मिती अनुपात में इन दोनों का क्या योगदान है तो यहाँ पर कूर्ण C बराबर थिटा और कूर्ण A बराबर 90 माइनस थिटा हम इस चित्र में देखिए हम sin 90-θ क्या होगा देखते हैं इसमें देखते हैं ये एक नमबर का चित्र और ये दो नमबर का चित्र चित्रा नूसार मैं लिख रहा हूँ नमबर दो नमबर लिखूंगा तो दो यूस होगा एक लोगूंगा तो एक यूसोगा साइन यहाँ पर नियून कुण कितना है 90 माइनस थीटा साइन 90 माइनस थीटा साइन थीटा बराबर होता है लंब बटे कर्ण साइन थीटा बराबर लंब बटे कर्ण तो लंब कितना है आपका लंब देखिए इसका ये BC है और कंड कितना है AC है समी कंड नंबर एक कही है इसी प्रकार एक चित्र अनुसार चित्र एक क्या अनुसार इसमें कॉस थिटा लीजिए कॉस थिटा क्योंकि यहाँ पर थिटा है कॉस बराबर होता है अधार बटे कंड अधार कॉन सा है आपका BC है और कंड कितना है AC है यह समी करण नंबर दो तो आप पाते हैं समी करण एक और दो से बहुत अच्छा रिजल्ट आपके सामने रस्तूत हो रहा है समी करण एक एवं समी करण दो से समी करण एक का दायापक्ष भी BC अपान AC है समी करण 2 का भी दायापक्ष BC upon AC है जब दायापक्ष बराबर है तो बायापक्ष भी बराबर होंगे तो समी करण 1 और 2 से मिलते हैं कि साइन 90 माइनस थीटा बराबर कॉस थीटा यही त्रिकोन मित्ती अनुपात है पुरा कोणों के सेंस में तो देखिए साइन 90 मानस थीटा बराबर आपको क्या पराप्त हुआ कॉस थीटा यहाँ पर यह थीटा इस्तेमाल कर रहे हैं थीटा नियून कोण के लिए है थीटा नियून कोण के लिए है तो इस पर चर्चा करेंगे थीटा कहां से कहां तक हो सकता है तो नियून कोंड अधिकतम आप समकोंड तक जाएंगे तो 0 से लेकर 90 तक क्यों होगा इसी प्रकार दोनों चित्रों में चित्र दो के अनुसार हम कॉस 90 माइनस थीटा कमान ग्याद करना चाहते हैं कॉस थीटा कमान होता है अधार बटे करना चित्र दो में देखेंगे अधार कितना है बी सी करन कितना है एसी इसको समीकर नंबर तीन कह दीजिए इसी प्रकार से चित्र एक की अनुसार यहाँ पर ध्यान देने योग के बात यह है कि यह दोनों चित्र एक ही चित्र है मैं आपको समझाने के लिए लग लग बना दिया हूं साइन थीटा लेते हैं साइन बराबर होता है लंब बटेकर्ण चित्र एक में लंब अधार बटेकर्ण अधार हमारा चित्र दो में एबी एबी बटे एसे चित्र एक में देखिए साइन थीटा बराबर लंब अटेकर्ण लंब कितना है एबी बटे एसे यह समीकर्ण नंबर चार हुआ समीकर्ण तीन एवं चार से हैं हम पाते हैं समीकर्ण तीन का दायापक्ष का परिमाण एबी अपान एसी समीकर्ण चार का दायापक्ष का परिमाण बी सी अपान एसी अर्था दोनों समीकर्णों के दायापक्ष भराबर हैं तो निश्चित रूफ से समीकर्ण तीन और चार से कॉस 90 माइनस थीटा इस इक्वल टू साइन थीटा हुआ अता हम कह सकते हैं पूरा कॉन के त्रिकॉन बिती अनुपात के संदर्व में साइन 90 माइनस थीटा का मान कॉस थीटा होता है और कॉस 90 माइनस थीटा का मान साइन थीटा होता है आगे कल हम और देखेंगे कि 10 90 माइनस थीटा का मान क्या होता है Sect 90-θ板 कमान क्या होता है Coat 90-θ板 कमान क्या होता है और Koarcap 90-θ板 कमान क्या होता है यह हम कल की विषयवस्तू में अध्यान करेंगे तो आज के लिए बहुत बहुत धन्यवाद कल बाकि हम अध्यान करेंगे